प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी देश्वास्यों ने फरी एक वार कोरोनानी रस्ती लेवानी अपिल करी तीका भी लेना, कडाई भी रखना मास्क और दोगच की दूरी का पालन कोरोना से बचने का मूल मंत्र भारत में कोरोना के खिलाफ देश्व्यापी ठीका अभ्यान दुरिया में सबसे तेज रफ्तार से चल रहा है करीब 18 करोड वैक्सिन डोज अभी तक लगाई जा चुकी है इसके लिए 18 से उपर आयू की सभी लोग पात रहें केंद्र और राजसरकारे अलग-अलग अभ्यानों के जर्गे ज्यादा से ज्यादा आवारी तक ठीका पहुंचाने में चुटी है बस जरूरत है राजसरकारे मिलकर ये निरंतर प्यास कर रही है कि जादा से जादा देशवासियों को तेजी से टीका लग पाई जब भी आपकी बारी आएं तो टीका जरूर लगवाएं देश भर में कोरुना की दूसरी लहर सुनामी बनी होई है ऐसे में प्रधान मंत्री मोदी ने लोगों को दो गजदूरी मास्क है जरूरी के मूल मंत्र की यार दिलाई और सर्दी खासी जुकाम सरीखे सामान लक्षनों को भी हलके में नहीं लेने की हिदायती सर्दी, जुकाम, बुखार, उल्टी, दत जैसे लक्षनों को सामाने मानकर नहीं चलना है पहले तो खुद को अथा संभव दूसरों से अलग करना है फिर जल्द से जल्द कोरोना टेस्ट करना है और जब तक रिपोर्ट ना आये तब तक डॉक्टरों से जो दवाई बताई है वो जरूर लेते रहना है प्रधान मंत्रे नरंद्र मोदी इस साल कोरोना टीके की एक मार्च को पहली और आठ अप्रेल को दूसरी डोज ले चुके हैं ये ठीका कोरोना से बचने में किसी संचीवनी से कम नहीं है कोरोना टीका करन अभियान को और अफ्तार देने के लिए सरकार पूतनेक सरीखी विदेशी वैक्सिन को भी अगले सब्ता तक भारत में उपलब्द कराने में जुती है इस ठीका करन अभियान में आप भी भागिदार बनिए और ठीका जरूर लगवाई ब्यूरो रिपोर्ट नियूस एटिन नेट्वोर्ट